इंडिया लॉक्टाउन के चलते समान तो घरों में स्टॉक हो चुका है लेकिन अब इस स्टॉक किये वे समान में से चीजे होने लगी है खराब मौसम भी बदल रहा है चीजों को स्टॉक किये समय भी हो गया है तीन चार दिन जादा जगे भी नहीं है रेफ्रेजरेटर में तो अब क्या हो रहा है अब टमाटर होने लगे हैं खराब और इस खराब टमाटर को बचाने के लिए हमें क्या करना होगा टमाटर को कितना बढ़ने वाला है अब है फिलाल है लौकडाउन फिरेटर了 21 जिन का और हमारे को टमाटर का इस्तिमाल करना है 21 दिंन तक तो किस तरीके से टमाटरको को प्रिजर्व करें देखते हैं इस वीडियो में और हमारे तरीके से ए आपझ कं से कम टमाटर को दो या तीन महीने तक भी इस्तमाल कर पाएंगे आगे बढ़ने से पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी हिट कर ले सबसे पहले हमें टमाटरों को अच्छे से धो लेना है कि उन पे किसी भी तरह की डर्ट, डस्ट, बैक्टीरिया जो भी है उसको आपको अच्छे से साफ कर लेना है टमाटर दोने के लिए आप पोटाशियम परमेगनेट का इस्तमाल करें तो तो बेस्ट रहेगा फिकाज वो सारे बैक्टीरिया किल कर देता है आप देख सकते हैं हमने अपने सारे टमाटर अच्छे से धो लिए हैं अब इन धूलेवी टमाटरों को हम कूकर में प्रेशर कूकर में काट कर डालेंगे आपको दो तरह के रेसिपीज आप कर सकते हैं आप इसको काट कर भी डाल सकते हैं या फिर टमाटर को साबूत अगर बहुत छोटे छोटे टमाटर हैं आपके पास तो आपको उन्हें बिना काटे भी आप कुकर में डाल सकते हैं लेकिन हमारे अभी टमाटर थोड़े ठीक लेलिने अब प्रेशर कुकर को हमने रख दिया है फ्लेम पर इनिशली हम प्लेम को तेज रख रहे हैं क्योंकि टमाटर जो है वह वह पर तक है लिड नहीं क्लोज हो पाईगी इस तरीके से तो अगर हम गयास को तेज रखेंगे तो धिरे धिरे जो टमाटर हैं वह थोड़ा सा नीचे को हो जाएंगे उनका रस निकलने लगएगा उसके बाद हम इसका ढण लगा देंगे है अब तोड़ा नीचे हो गए और हम कुक कर ढढ़ता डिया है कि अब हम लग िंदी कि अमको गास पर रखे रहने देंगे करीब 3 सीटि अने के बाद हम गयास को बाद कर देंगे तीसरी सीटी बजने के बाद हमने कर दिया है गयास को बंद अब आप यहां देख सकते हैं टमाटर हमारे बहुत ही अच्छे से गल्च जोके हैं इनका छिलका भी आप अलग कर सकते हैं चाहें तो लेकिन हम आपको जो तरीका बताने वाले हैं वो और भी असान होने वाला अब हम इस कूकर को टमाटर समीत पढ़े रहें देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि अच्छे यह से ठंडा हो जाए टमाटर हमारे ठंडे हो गए थे तो हमने चलने की मदद से उसका रस निकाल लेना है इस तरीके से टमाटर को हम उपर से डालेंगे उसको स्क्वीज करते जाएंगे और उसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल लेंगे नीचे को कि अब यह के अबी तक हमने पूरे प्रास Mick कहीं पर भी पानी नहीं डाला था हम प्रेशर कुकर नहीं पानी डाला है यह जो भींडाल रहा है यह टमेटो का जूस है टमेटो का रस है आप आगे देखेंगे कि हम इस टमाटर के रस को किस तरीके से अपनी रेसिपी में इंक्लूड करेंगे टमाटर का जूस है वो सेपरेट हो गया है अब जो ऊपर चलनी में मेटीरियल था हम उसको ब्लेंडर में डाल लेंगे और ब्लेंडर को चला देंगे अब टमाटर के गूदे ने भी जूस की फॉर्म ले ली है हमने जो पहले टमाटर का रस निकाला था हम उसको भी और इसको दोनों चीज़ों को मिक्स करके एक पतीले में रख देंगे और गैस पर चढ़ा देंगे गैस को हमने कर लेना है तेज पर इसको उबाल आने तक इस झाल झाल उबाल आने के बाद आपको कर देना है फ्लेम को बंद टमेटो प्यूरी हो जाएगी तैयार और उसको आप ठंडा होने के लिए रख दीजेगा ठंडी हुई प्यूरी को आप अपने मन जाहे बर्तनों में स्टोर कर सकते हैं स्टील के बर्तनों में स्टोर करें तो बहुत ही अच्छी बात है लंबे समय समय तक के लिए अच्छे रहेंगे अधरवाइस आप इस तरीकी की जो आइस ट्रेज होती हैं जो इसमें हम इस समय का आइस को पॉप कर सकते हैं आशक करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी अकर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दें अपने friends और family के साथ share कर दें और हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लें बाई